मैं हूं मुक्ता दीक्षित astrologer. आज हम बात करेंगे आपका बुधवार का मार्केट कैसा रहने वाला है और ग्रह स्थिति के अनुसार क्या स्थिति मार्केट में बन सकती है। जैसा कि जो जो है आज भी मार्केट में ज़बरदस्त हमको गिरावट देखने को मिली। बहुत से लोगों का कहना रहता है कि भविष्यवाणी जब करते हैं जब मार्केट गिर जाता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने ये सारी प्रेडिक्शन जो है मार्केट गिरने की, जो जनवरी का वीडियो बना हुआ था मंथली कि उसमें क्या क्या स्थिति बन सकती है, उसमें आप लोगों को बतलाया गया था कि मार्केट में जो है मार्केट गिरेगा, इन तारीखों में जो है डाउन की स्थिति बन सकती है, मंदी जा सकती है। तो इस प्रकार से जो भविष्यवाणी की जाती हैं बड़ी सही और सटीक साबित होती हैं। अब हम देखेंगे कि आपका बुधवार का मार्केट कैसा रहने वाला है और मार्केट में क्या स्थिति बन सकती है। तो जैसा आप जानते ही हैं कि हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न, वास्तु के साथ साथ share market की astrology में जो है आपको गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty है, Nifty बैंक है, क्रूड ऑयल है और कॉपर है, इन सभी की आप जो है वीकली, मंथली और प्रेडिक्शन ले सकते हैं, इंटरडे का प्रेडिक्शन ले सकते हैं इनमें, और लेवल्स जान सकते हैं, टाइम फ्रेम जान सकते हैं, कहाँ पे आप कहाँ पे डाउन जा सकता है मार्केट, उसके हिसाब से आप कालपुट में काम कर सकते हैं। और इसके साथ ही जो है आपको डिस्क्लेमर पढ़ना अति अनिवार्य है और यह बात हमेशा यह निर्देश ध्यान में रखें कि हमारी सारी गणना astrology के बेस पर ही रहती हैं। तो जब भी आप मार्केट में काम करते हैं, मार्केट का रुख देखना और अपने स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें। इसके बाद ही आप जो है ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम शुरू करेंगे। जैसा आज भी हमें ज़बरदस्त मार्केट में गिरावट देखने को मिली और क्योंकि मंगलवार का वीडियो बन नहीं पाया था, बहुत सारे लोगों के मैसेज थे, लेकिन जो हमारे क्लाइंट हैं और जिन्होंने ज्वाइन किया हुआ है उन सभी को इस बात की जानकारी लग गई थी कि आज मार्केट में जो है डाउन के योग बनेंगे। इस प्रकार से अब हम देखते हैं कि बुधवार में आखिर मार्केट क्या ग्रह योग बन। अब हम देखते हैं पंचांग क्या कह रहा है। तो 24 जनवरी 2024 बुधवार का दिन रहेगा, पूर्व पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा, मिथुन राशि का प्रभाव कल पूरे दिन रहने वाला है। इसके साथ जो है कल श्रवण नक्षत्र में सूर्य का भी प्रवेश होगा। इसके साथ अब इनकी ग्रह स्थिति क्या बन रही है कल के मार्केट के लिए, तो वह मैं आगे आप लोगों को बतलाऊंगी क्या स्थिति बना रहे हैं ग्रह। यदि हम कल की ग्रह स्थिति देख रहे हैं तो चंद्रमा मिथुन राशि में है और समसप्तक योग में जो है आपका मंगल है, शुक्र है और बुध है, यानी कि मंगल पर तीन ग्रहों की दृष्टि बनी हुई है। इसके साथ शनि अकेले केंद्र में बैठे हुए हैं। तो इनके प्रभाव से अब कल मार्केट में क्या उथल पुथल होगी, क्या तेज़ी बनेगी ज़बरदस्त या मंदी देखने को मिलेगी, क्या होगा वह आगे वीडियो में आप लोगों को बतलाऊंगी। और अभी हम देखेंगे आपका राशिफल क्या कह रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, मंगलवार का राशिफल नहीं मिला, बहुत से लोगों ने मैसेज किया, तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि इस मतलब राशिफल भी आपके जीवन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और बहुत से लोगों ने कहा कि हम राशिफल देखकर ही काम करते हैं और हमें लाभ भी होता है, किन्हीं किन्हीं को हानि भी होती है। तो दोस्तों यह सभी के हिसाब से राशिफल रहता है, लेकिन यह बात भी ध्यान में रखें कि सूक्ष्म प्रिडिक्शन आपको अपनी जन्म पत्रिका से करवाना चाहिए। कल रामलला विराजमान हो चुके हैं और इसी के कारण कल ज़बरदस्त व्यस्तता रही और भगवान के कार्यक्रम चलते रहे, तो आप लोगों के जो है के लिए वीडियो नहीं बन पाया। तो सबसे पहले तो आप सभी को भगवान श्री रामचंद्र जी विराजमान होने के लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। और अब हम देखेंगे कि आगे मार्केट हमारा क्या कह रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि अब हम सबसे पहले राशिफल देखेंगे तो राशिफल में आएगी आपकी मेष राशि। तो मेष राशि वालों के लिए कल यदि हम देख रहे हैं तो लाभ का योग बन रहा है, आप काम करके लाभ ले सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए जो है कल लाभ का योग है, आप भी कम काम करके लाभ ले सकते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा या बहुत ही सोच विचार कर काम करें। कर्क राशि वालों के लिए जो है पूर्ण हानि का योग बन रहा है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। और इसके साथ आती है आपकी सिंह राशि वालों के लिए कल पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है, काम करके आप लाभ ले सकते हैं। कन्या राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग है, काम करके आप लाभ ले सकते हैं। तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है, काम करके आप भी लाभ ले सकते हैं। इसके बाद यदि हम अगली राशि देखते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए मिश्रित योग है लाभ हानि का, यदि प्रॉफिट हो जाता है तो लाभ लेकर आप बाहर निकल सकते हैं। यदि हम धनु राशि की बात करते हैं तो धनु धनु राशि वालों के लिए लाभ का योग है, काम करके लाभ ले सकते हैं। मकर राशि वालों की यदि बात की जाती है तो पूर्ण हानि का योग बन रहा है, सावधानी रखें। कुंभ राशि वालों के लिए यदि देखा जाए तो कुंभ राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है, काम करके आप पूर्ण लाभ ले सकते हैं। मीन राशि वालों के लिए मिश्रित योग है लाभ हानि का, तो लाभ मिलते ही मार्केट में इससे जो है बाहर हो जाएं। तो जी हाँ दोस्तों, यह था आपका राशिफल जिसे मैंने बतलाया है। और जैसे आप चार्ट की एनालिसिस करते हैं और हम जो है चार्ट को केवल समझने के लिए देखते हैं, लेकिन चार्ट में हम जो astrology के आधार पर मार्केट में काम करते हैं और उसी प्रकार की गणना मैं आप लोगों को बतलाती हूँ जो कि बड़ी सही और सटीक साबित होती हैं। जैसा कि आज के ही मार्केट के लिए एक जो टाइम फ्रेम बना था, तो जिसमें कि आपको जो है अपने नौ से लेकर के आपका दस बजे तक के समय में यहाँ पे अप डाउन के योग कहे गए थे। इसके बाद कुछ अप की जानकारी दी गई थी और दस से लेकर के आपके जो है बारह साढ़े बारह बजे तक का यह जो समय दिया गया था, यहाँ पर ज़बरदस्त डाउन और इसके बाद जो है आपका दो बीस से लेकर के साढ़े तीन बजे तक के समय में डाउन का योग हमारे टाइम फ्रेम में दिया गया था, जो कि बिल्कुल सही और सटीक निकला। हम देख ही रहे हैं कि आपके जो है आज मार्केट लगभग तीन सौ तैंतीस पॉइंट आज आपका मार्केट गिरा। Bank Nifty में भी ज़बरदस्त हमको एक हज़ार पॉइंट की गिरावट देखने को मिली। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार जो ग्रह की गणना निकाली जाती है उससे एक अनुमान, एक अंदाज़ समझ में आ जाता है कि आखिर मार्केट का रुख किस तरफ जा सकता है। और यदि हमें यह रुख समझ आ जाता है तो फिर हमारे लिए लाभ कमाना कोई बड़ी बात नहीं होती है। तो अब हम आगे देखेंगे कि आखिर मार्केट में क्या स्थिति बनने वाली है। तो यदि हम ग्रह गणना देख रहे हैं तो कल के मार्केट में भी कुछ जो है डाउन के बाद हो सकता है सुधार की संभावना हमको देखने को मिले मार्केट में। और इस प्रकार से क्योंकि आज जो आज आपका जो मार्केट बंद हुआ था, बहुत से लोगों का कहना है कि आप पॉइंट ना बतलाकर जो अनुमान निकलता है वह बतलाएं, और मुझे पॉइंट बतलाना आसान लगता है। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम देखते हैं तो यह एक अनुमान है, क्योंकि यह क्योंकि सही जो निकलता है इनका लेवल वह जब मार्केट ओपन होता है उसके आधार पर निकाला गया जो लेवल रहते हुए बड़े सही और सटीक साबित होते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यदि जो आपका Nifty का मार्केट आज बंद हुआ था इक्कीस हज़ार जो है आपका दो सौ अड़तीस पे यह बंद हुआ था। और यदि हम मार्केट की जो है स्थिति देखते हैं कल के लिए, तो ग्रह के अनुसार यदि मार्केट आपका अप साइड में मान लो जाता है तो यह आपका इक्कीस इक्कीस हज़ार तीन सौ पचास, तीन सौ जो है आपके पचास के आसपास जा सकता है। और यदि कहीं इससे भी आगे जाता है तो इक्कीस हज़ार तीन सौ सत्तर के आसपास देख के पास भी ये जा सकता है। इसके साथ यदि कुछ डाउन के योग यदि हमें समझ में आए ओपन होने के बाद तो इक्कीस हज़ार एक सौ तिरासी पहला लेवल जा सकता है डाउन के लिए, और इक्कीस हज़ार एक सौ अठारह यह लेवल देखा जा सकता है। तो यह केवल जो आपका मार्केट बंद हुआ है उसके अनुसार, ग्रह स्थिति के अनुसार एक अनुमान मैंने आप लोगों को बतलाया है। अब हम यदि Bank Nifty की बात करते हैं तो जो Bank Nifty आज बंद हुआ था पैंतालीस हज़ार पंद्रह पे ये बंद हुआ था। तो यदि मान लीजिए Bank Nifty जो है अपसाइड के योग देखे जा सकते हैं तो पैंतालीस हज़ार एक सौ साठ, पैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तर और पैंतालीस हज़ार चार सौ सत्तर के आसपास कल हाई पर देखा जा सकता है यदि अपसाइड मार्केट आपका जाएगा। और यदि डाउन के योग बनते हैं तो पैंतालीस हज़ार जो है आपका नौ सौ तेरह और सॉरी चौवालीस हज़ार नौ सौ तेरह और चौवालीस हज़ार सात सौ अस्सी के आसपास या इससे भी नीचे देखा जा सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, लेकिन यह बात मैं आपको हमेशा बार बार कहती हूँ कि जो है एक अनुमान है, एक अंदाज है, यह विशेष ध्यान में रखें। उसके बाद जानकारियों को आप अपने स्वविवेक के आधार पर जो उपयोग करके देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।